नमस्ते। हमने पिछले वीडियो में भूमध्यरेखीय प्रणाली यानी इक्वेटोरियल Coordinate System की चर्चा की। आज क्षितिज प्रणाली यानी Horizontal Coordinate System के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। भूमध्यरेखीय प्रणाली में खगोलीय पिंडों की स्थिति तय करते समय उपयोग की जाने वाली घंटा, मिनट और सेकंड की संकल्पना दोबारा गौर करेंगे। ये पीला बिंदु संदर्भ बिंदु है। ये सेटअप को ऊपर से देखते हैं। ये आकाशीय उत्तरी ध्रुव यानी सेलेस्टियल नॉर्थ पोल है। यदि हम यहाँ से COUNTERCLOCKWISE दिशा में शुरू करते हैं, इस स्थान पर फिर से पहुंचेंगे तो हम पूरे 360 डिग्री कवर कर चुके होंगे। इस सर्कल को 24 भागों में बांटते हैं, हर एक भाग 15 डिग्री का। इस हरे तारे का राइट असेंशन 45 डिग्री है, सफेद तारे का 135 डिग्री और पीले तारे का 255 डिग्री है। गुलाबी तारे का राइट असेंशन 345 डिग्री है। हर एक भाग को 15 डिग्री कहने के बजाय मैं इसे 1 घंटा भी कह सकता हूँ। 24 भागों के लिए 24 घंटे। पहले के दिनों में लोग दो तारों के बीच अंतर बताने के लिए घंटों का उपयोग करते थे। उदाहरण के लिए ए तारे का उदय बी तारे के 2 घंटे बाद होगा, बजाय कि ए और बी के बीच की दूरी 30 डिग्री है। इसी संदर्भ में सफेद तारे का राइट एसेंशन 6 घंटे, 12 घंटे, 18 घंटे और 23 घंटे है और यहाँ पर 2 घंटे और 30 मिनट, या सटीक कहे तो 2 घंटे 30 मिनट और 10 सेकंड। 1 घंटे को 60 मिनट में और प्रत्येक मिनट को 60 सेकंड में बांटा गया है। अभी हम नक्षत्रों के योग तारों का राइट असेंशन और डिक्लिनेशन पता करेंगे। अंगिरस तारे का राइट असेंशन एक सौ तिरानवे डिग्री और डिक्लिनेशन 55 डिग्री है। आर्द्रा नक्षत्र के लिए यही वैल्यू 88 डिग्री और 60 डिग्री है। चित्रा नक्षत्र के लिए राइट असेंशन 201 डिग्री। इसका मतलब ये तारा सेलेस्टियल इक्वेटर के संदर्भ में दक्षिणी ध्रुव की तरफ है।
शततारका नक्षत्र के योग तारे का डिक्लिनेशन माइनस वन डिग्री है और राइट असेंशन 335 डिग्री। सारांश में राइट एसेंशन आवर्स, मिनट और सेकंड्स यानी घंटे, मिनट और सेकंड में गिनते हैं और डिक्लिनेशन डिग्रीज, आर्क मिनट्स और आर्क सेकंड्स। आर्क सेकंड इसलिए कि ये सेकंड से अलग पता चले। जब समय दर्शाना हो तो आवर, मिनट और सेकंड, और कोणीय अंतर दर्शाना हो तो डिग्रीज, आर्क मिनट और आर्क सेकंड। अब जानेंगे Horizontal Coordinate System यानी क्षितिज प्रणाली के बारे में। अल्टीट्यूड यानी उन्नतांश और अज़ीमुथ यानी दिगंश नामक दो राशियों द्वारा आकाशीय पिंडों की स्थिति इस प्रणाली में बताई जाती है। इन दो गोलार्धों को निकालते हैं और पृथ्वी को हटा देते हैं। इसके बजाय हम इस व्यक्ति को केंद्र में रखेंगे। उसके चारों ओर का मैदान उसके स्थानीय क्षितिज का प्रतिनिधित्व करता है। ये पृथ्वी और आकाश के बीच एक प्रकार की सीमा है। यही रेफरेंस फ्रेम है जिससे आकाश में अन्य तारों और वस्तुओं को परिभाषित किया जा सकता है। आकाशीय क्षितिज यानी सेलेस्टियल हॉरिजॉन आकाश को दो बराबर भागों में विभाजित करता है। किसी स्थान के ठीक ऊपर यानी खगोलीय गोले पर स्थित काल्पनिक बिंदु को शिरोबिंदु या ज़ेनिथ कहते हैं। सिद्धांत ग्रंथों में इसके लिए ख मध्य शब्द का प्रयोग हुआ है। शिरोबिंदु से एकदम विपरीत दिशा में जो बिंदु है उसको अधोबिंदु यानी नादिर कहते हैं। आकाशीय क्षितिज के ऊपर सब कुछ दिखाई देता है और इसके नीचे कुछ भी नहीं दिखाई देता। अब चारों दिशाएँ अंकित करते हैं, उत्तर, दक्षिण, पूरब और पश्चिम। ये मध्याह्न रेखा है जो उत्तर, दक्षिण और शिरोबिंदु को जोड़ती है।
मध्याह्न रेखा आकाश को पूरब और पश्चिम ये दो भागों में विभाजित करती है। यहाँ पर ऑब्जर्वर आकाशीय क्षितिज के केंद्र में है। इस प्रणाली में आकाशीय क्षितिज संदर्भ वृत्त है और उत्तर दिशा मूल या ओरिजिन है। इस प्रणाली में आकाशीय पिंडों के निर्देशांक यानी अल्टीट्यूड और अजीमुत बदलते रहते हैं और ये निर्देशांक स्थान पर भी निर्भर है। तीन अलग अलग तारों को चिपका देते हैं और उत्तर दिशा को अपनी ओर करते हैं। ये नीली रेखा शिरोबिंदु, तारा और क्षितिज को जोड़ती है। क्षितिज और हरे तारे में कोणीय अंतर पाँच डिग्री हुआ। इसका मतलब हरा तारा क्षितिज से पाँच डिग्री के ऊंचाई पर है। इसी संख्या को तारे का उन्नतांश या अल्टीट्यूड बोलते हैं। क्षितिज और लाल तारे में कोणीय अंतर 25 डिग्री है। लाल तारे का उन्नतांश और अल्टीट्यूड 25 डिग्री हो गया। पीले तारे में कोणीय अंतर 80 डिग्री है। पीले तारे का अल्टीट्यूड 80 डिग्री हो गया। अब बात करते हैं दिगंश यानी अजीमुत की। हरे तारे के लिए रेखा यहाँ क्षितिज से मिलती है। हमारे ओरिजिन या मूल बिंदु से इस बिंदु का कोणीय अंतर 30 डिग्री है। इसी मान को अजीमुत या दिगंश के रूप में जाना जाता है। सफ़ेद तारे के बारे में क्या ख्याल है? सफ़ेद तारे का दिगंश 80 डिग्री और उन्नतांश 30 डिग्री है। पीले तारे के लिए दिगंश मान 300 डिग्री होगा, क्योंकि हमें ओरिजिन से लेकर क्लॉकवाइज मापना होगा। अगर हम ऊपर से देखें तो ये चार दिशाएँ हैं। यहाँ पर शिरोबिंदु और यहाँ पर ओरिजिन। अजीमुत या दिगंश मान की गणना क्लॉकवाइज दिशा में की जाती है। यहाँ पर ज़ीरो डिग्री, फिर 90 डिग्री 180 डिग्री और 270 डिग्री। यह उज्जैन स्थित वेधशाला है, यानी ऑब्जर्वेटरी। इसका निर्माण जयपुर के महाराजा सवाई राजा जयसिंह ने 1719 में किया था, जब वह मालवा के राज्यपाल के रूप में उज्जैन में थे। आकाशीय पिंडों की गति और स्थिति नापने के लिए यहाँ विभिन्न प्रकार के उपकरण लगाए गए। इस यंत्र का उपयोग दिगंश मापने के लिए होता था।
किसी भी एक समय पर आकाश हर जगह एक ही जैसा होता है? नहीं। जानने के लिए हम पृथ्वी को वापस अपने आकाशीय क्षेत्र में रखते हैं। यह सफ़ेद पिन भूमध्य रेखा पर खड़े एक आदमी का प्रतिनिधित्व करती है। हरी और नीली पिन उत्तरी और पीली और लाल पिन दक्षिणी गोलार्ध में व्यक्ति का प्रतिनिधित्व करती है। अगर कोई व्यक्ति उत्तरी ध्रुव पर खड़ा है तो ऊपर से लेकर आकाशीय भूमध्य रेखा तक ही उसे दिखाई देगा। यह व्यक्ति दक्षिणी गोलार्ध में स्थित तारे नहीं देख पाएगा। इस स्थान के लिए इतना ही दिखाई देगा। भूमध्य रेखा पर व्यक्ति को आकाश का केवल यही आधा भाग दिखाई देगा। वो दूसरे आधे भाग को कभी देख नहीं सकता। आकाश हर एक जगह कैसे भिन्न होता है, ये जानने के लिए स्टेलारियम सॉफ्टवेयर की मदद लेते हैं। अंगिरस प्रसिद्ध सप्तर्षि तारामंडल का सबसे चमकीला तारा है। यह उत्तरी गोलार्ध में है। चार अलग अलग शहरों से आकाश में अंगिरस तारे की क्या स्थिति है वो देखते हैं। तारीख है 28 फरवरी 2024 रात के 9 बजे है। हर एक शहर के लिए दिगंश और उन्नतांश के मानों पर ध्यान दीजिए। मुंबई में अंगिरस तारा क्षितिज से 15 डिग्री ऊपर है। यही तारा कलकत्ता के लिए आकाश में क्षितिज से 26 डिग्री ऊपर है। चेन्नई में ये क्षितिज से 14 डिग्री ऊपर है, जबकि उसी समय दिल्ली में ये 25 डिग्री ऊपर है। ध्रुव तारा पोलारिस के बारे में क्या ख्याल है? जैसे कि आप जानते हैं, ये बिल्कुल उत्तरी ध्रुव पर नहीं है। इसके अल्टीट्यूड और अजीमुत मान भी बदलते रहते हैं। पुणे में क्षितिज पर इसकी औसत ऊंचाई 18.5 डिग्री है, जो पुणे का अक्षांश भी है। इस प्रणाली के बारे में अधिक जानने के लिए आप unl.edu से इस सिमुलेशन की भी मदद ले सकते हैं। धन्यवाद।